जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक, अहमदाबाद से अगरतला तक। बिग ब्लेस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। जानेंगे कि आने वाले कारोबारी सप्ताह में मेजर नॉन एग्री कमोडिटीज़ यानी प्रेशियस मेटल्स, base metals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुख देखने मिलेगा। शुरुआत gold से करते हैं। gold में हमने उठापटक का माहौल देखा, आ, लेकिन जो क्लोजिंग देखी गई हफ्ते की वो तेज़ी के साथ बंद दिया है सप्ताह ने। आ, हमने देखा कि बावन हज़ार दो सौ तक के लेवल एम सी एक्स gold ने छुए। वहीं पर अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में 1890 डॉलर से रिकवर होकर करीबन 1950 डॉलर तक की तेज़ी स्पॉट gold में देखी गई। हालांकि जो हफ्ते का क्लोज था वो 1925 डॉलर के साथ क्लोज दिया है, मामूली बढ़त के साथ। वहीं चांदी ने भी 25 डॉलर के करीब की क्लोजिंग दी है या डोमेस्टिक मार्केट में 67,500 के आसपास की क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ है। आने वाले हफ्ते में ऐसा लगता है कि gold और silver में एक मिला जुला या साइडवेज सा कारोबार रहेगा, जहां पर जो रेंज होगी वो डाउन साइड में 51,400 और अपसाइड में 52,100 की रह सकती है, यानी एक साइडवेज सा कारोबार रह सकता है। इस ट्रेंड, इस रेंज के दोनों साइड कारोबार किया जा सकता है, यानी सपोर्ट के करीब बाय और रेजिस्टेंस के करीब सेल भी कर सकते हैं। वहीं चांदी में 66,500 का अच्छा सपोर्ट है, जब तक इसके ऊपर है तब तक 68,500 तक के लेवल देखेंगे, लेकिन अपसाइड यहाँ पर भी थोड़ा लिमिटेड रहने की उम्मीद है। यहाँ पर भी मिला जुला कारोबार या रेंज बाउंड मूवमेंट रहने की उम्मीद रहेगी और इस रेंज के दोनों साइड ट्रेड की जा सकती है। वहीं पर कच्चे तेल में हमने सबसे ज़्यादा मूवमेंट आते हुए देखा, जहां पर पिछले हफ्ते 7,000 से 8,900 तक प्राइसेस बढ़ गई थी और उसके बाद एक करेक्शन भी देखने मिली। वहीं पर हमने 7,400 के स्तर को होल्ड होते हुए देखा और ऐसा लगता है कि जब तक ये लेवल होल्ड कर रहा है तब तक दोबारा हमें 7,900 से 8,000 तक के लेवल देखने मिलेंगे। तो आने वाले हफ्ते में शुरुआत जो है वो तेज़ी के साथ हो सकती है। हालांकि यूएस ने आ, आ, के जो प्रेसिडेंट है वो उन्होंने ये अनाउंस किया कि एक मिलियन बैरल पर डे की स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व से जो वो रिलीज़ करेंगे, यानी 180 मिलियन बैरल्स अगले आने वाले छः महीनों में जो रिलीज़ करेंगे, आ, उसका असर हमने नेगेटिव आता हुआ देखा। लेकिन ओवरऑल 7,400 का जो टेक्निकल सपोर्ट है वो बाज़ार अब भी होल्ड कर पा रहा है, इसलिए एक शॉर्ट कवरिंग मूव हमें आने वाले हफ्ते में देखने मिल सकता है 8,000 से 8,100 तक के लिए। वहीं नेचुरल गैस में हमने शानदार तेज़ी आते हुए देखी है और हफ्ते का क्लोज जो है वो 430 के ऊपर देने में कामयाब हुआ है। आ, हमने देखा कि 400 से लगभग 442 तक की तेज़ी देखी गई और क्लोजिंग भी जो है हफ्ते की अच्छी खासी देने में कामयाब हुआ है। तो आने वाले हफ्ते में भी 415 का एक इमीडिएट अच्छा सपोर्ट है, जब तक उसके ऊपर रहेगी प्राइसेस तब तक तेज़ी में रहेगा बाज़ार और 458 से 460 के स्तर हमें देखने मिलेंगे।
वहीं पर basemetals में कॉपर में मिला जुला कारोबार रहा, जहां तेज़ी के साथ शुरू हुई थी अब हफ्ते की, उसके उसके बाद हमने करेक्शन भी आते देखी है और 820 के करीब की क्लोजिंग आई है। ऐसा लगता है कि एक साइडवेज सा कारोबार रहेगा 810 और 825 से 26 के बीच, तो एक रेंज बाउंड मूवमेंट देखने मिल सकती है। वहाँ वहीं पर एमसीएक्स जिंक में ज़बरदस्त तेज़ी दिख रही है और ऐसा लगता है कि जो 370 के ऊपर के हाइज हमने देखे थे लगभग तीन हफ्ते पहले, वो दोबारा बाज़ार छू सकता है। 345 से 46 के सपोर्ट मेजर हैं। जब तक ये लेवल नहीं निकलता तब तक short term basis buy on dip की रणनीति अपनाई जा सकती है। वहीं पर एल्यूमिनियम में भी एक रिकवरी के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। 275 के आसपास सपोर्ट हैं और हो सकता है कि 288 से 290 तक के लेवल हमें आने वाले हफ्ते में देखने मिलेंगे। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर नॉन एग्री कमोडिटीज़ हैं उनमें आने वाले कुछ दिनों में क्या रुझान देखने मिलेगा। धन्यवाद।